इन हो या रात हर वक्त आपकी खवर आप तब चलती हुई समय का रप्तार आशुबटाइम्स टीम की खवर हर दम हर कदम सटिक बातें आपकी आवाज तेजगती से चल रही है नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आशुबटाइम्स में आप सभी का स्वागत है आज हम सभी लोग कासी की धरती पवित्र पावन धरती विसुनाथ बाबाजी की सुन्दन नगरी में बिराजमान है यहाँ आप देख रहे हैं सिदे कासी वारंसी की धरती पर आज मन गदगद सुन्दर हिर्दे लग रहा है क्योंकि होली का समय है रंग बिरंगे संपूर भारत वर्ष में गुलाल के साथ या धरती पर जो है कासी की नगरी में मा गंगा की सुन्दर धाराओं के साथ साथ पवित्र धाराओं के साथ हम सभी लोग आज यहाँ की एक सुन्दर धर्ती लग रही है पवित्र धर्ती हम सबको खुब सुन्दर विराजमान आज देखने को मिल ला है अलोकीक दिब और जो है सांस के टिक्रित रिवाज में बना हुआ या कासी की नगरी कितनी खुबसूरत हम सभी को आज दर्सकों को दिखा रहा है तो आईए हम सभी लोग कहीं पर भी आप रंग बिरंगों के साथ साथ आज होली का मौसम चल ला है और कासी की नगरी में इस वक्त बिराजमान है और कासी की धर्ती आज हम सभी को यहाँ पर बुला रखी है या बुलाने का तातपर यह है कि यहाँ की धर्ती पवित्र धर्ती हम सभी देश विदेशों के सभी सहलानी को आकर और कासी में परभु स्री राम जी और हम सभी लोग विसुनात बाबा जी की सुन्दर नगरी और मा गंगा की आरती साम को होता है और उसमें हम सभी लोग सामिल हैं तो यह सुन्दर्ता की एक जलक दिखाई दे रही होली का समय है और रंग बिरंगे गुलाल के साथ एक दूसरे मित्रों के साथ आज हम सभी लोग यह लगा रहे हैं और सादगी और प्रमप्रा के साथ साथ हम सभी लोग पवित धर्ती का सब को खुब सुन्दर जो है आज दि तो आज हम कासी की नगरी में हो आप देख सकते हैं पवित्र पावन धर्ती आज बिसुनाथ बाबा जी की सुंदर नगरी आज जो है चारो तरफ संपूर भारत वर्स में रंग बिरंगे गुलाल के साथ साथ आयोध्या प्रियागराज और हरिद्वारु जैन और बिसुनाथ जो है मंदिर और अनेक ऐसे तीर थस्थल है जो विसुनाथ बाबा जी आज सभी को आशिरबाद के साथ साथ सभी को आज एक अंखुसियों का जो है अंबार लगा है तो आज हम साधिगी प्यार महबत का या पर्व है और हम सभी को एक दूसरे को मनानी चाहिए धर्ती नमस्कार मैं हूँ लालचन सोनी आज सुबह टाइंस में आप सभी का स्वागत है इस वक्त मैं पहुंच चुका हूँ कासी की नगरी पामन पवित्र धर्ती पर जहां आप देख सकते हैं होलिका दहन आज यहाँ पर सुबह से लेकर और साम तक का आप नजारा देख रहे है चारो तरफ इस वक्त जो है आज होलिका दहन की तैयारियां जोर सोर के साथ चल लही है संपूर भारत वर्स के जन्मानस को होली की बहुत बहुत हार्दिक बधाई सुबकामनाय पहुंचे आज हिंदू रित रिवाज मानने वाले होलिका दहन आज सत्य पर जीत की सदियों पहले आ रहा अद्भूत परंपरा आज सभी खुशियों के साथ रंग बिरंगे रंगों के साथ चारो तरफ मौसम चल लही है आज 25 मार्च 2003 को और 25 मार्च 2003 को सुबा होलिका दोपार तक रंग बिरंगों में सभी आम देशवासी सभी सराबोर रहेंगे यह जन्मानस के आज हुलका दहन की सुबकामनाओं के साथ साथ सत्त पर जीत की बिजयी यह देखी जा रही है आज हम सभी लोग पुराने परंपराओं के साथ साथ हर तेवहार बड़े परंपराओं के साथ और साधिगी से मनाते हैं और किसी भी रंग बिरंगे जैसे की आम जन्मानस को य तो आप उसे सावधान रहें डूबली कोईट भी हो सकता है आप जांच परक कर ही आप किसी भी सामान को सेवन करें और खरीदें आज एक खुशियों के पर्व के साथ साथ आज हम सभी को अपने सेहत को लेकर भी सचेत रहना है क्योंकि मार्किट में बहुत सारे ऐसे केमिकल बिक रहे हैं जो रंग से लेकर हर चीज जो है हम सभी मानो जात को बिल्कुल भी नुकसान पहुचा सकता है इसलिए आप तेवहार मनाईए खुशियों के साथ साधगी से मनाईए और या होली मिलन का एक दूसरे एक दूसरे का आप खुशियों के साथ बाटिए लेकिन उपीयोग कर रहे हैं उसके बारे में भी होनी चाहिए तो आईए हम सभी लोग आज सुबकामनाएं हैं आज 24 माँ 2023 है और होली का दहन की तैयारिया जोर सुर के साथ समपूर भारत वर्स में चल लए और या होली के दहन का सुबकामनाओं के साथ साथ कल 25 मार्च 2024 को हम सभी लोग सुबह से लेका साम तक जो है बेंजनों के साथ जो है रंग बिरंगों में सराबोर रहेंगे और सभी लोग साध़गी से के साथ लोग अपने अपने परंपराओं के अनुसार आज जो है हुलिका धहन का और सुबह कल रंगबरंगे सराबोर के साथ सबी एक दूसरे का रंगगुलाल लगाएंगे उसके बाद 12 बजे के बाद रंग का परंपरा समाप्थ होने के बाद उसके बाद अवीर का समय आएगा और वह सम्मानित बेक्टियों को हमेशा अवीर की सुब कामणाओं के साथ साथ रंग बिरंगे अभीर एक दूसरे दूसरे लोगों के सुबकामना देंगे एक छोटे बड़े का सम्मान के साथ साथ हमारा भारत सदे उस परंपराओं के साथ आगे बढ़ता हुआ या आज हम सभी लोग अपने पुराने परंपराओं को आज भी जागरिक की साथ जो है या जागरण करते हैं तो आप देख रहे हैं आज होलिका दहन है और कल होलिका जो है दहन के बाद जो है पचीस मार्च जोजाच चौबिस को रंग बिरंगे सराबोर के साथ एक दूसरे लोगों को खुशियों के साथ रंग बिरंगे होलिका खेलेंगे, कि आज होलिका का जो परंपरा है या सधियों पहले आप इसे जानते हैं, मानते हैं, और हर वर्ष की भाती आप होलिका जो है मनाते भी हैं तो संपूर्ट तैयारियों के साथ थेक और अगाज आप सभी से आज सुबह टाइंस टीम आप सभी देशवासियों को बहुत बहुत होलिका की हार्दी बधाय सुबकामनाय देता है वहें पर हम सभी लोग जो है सभी परंपराओं के साथ साथ अपने सहत के बारे में जागरूता भी हम सभी को लानी है जिस तरह से हम नसीले पदार्थ के बारे में अत्याधिक पर्व के साथ मनाते हैं तो आप सभी से खास अपील है कि आप उस दिन जो है पर्व के दिन जैसे कि आप दारू सराप और अन नसीले पदार्थ उपियोग न करें या करने से सहत कि आपकी खराब हो सकती है और आप जो है या अनेक नसीले पदार्थों से उपियोग करने से जानमाल का भी नुकसान हो सकता है इसलिए आप सभी से खास अपील है कि आप होली के दिन काफी लोग सराब पी कर रोड पर सड़क पर अनेक जगह से जो है या ऐसा जो है बकते रहते हैं और चलते रहते हैं और या भद्दी भद्दी बातों को भी आप सभी को सालिंता से हम सभी को निभानी हैं और या हम सभी लोग इससे बचना है तो आप सराब पी रहे हैं या नसीले आप कोई भी पदार्थ उपयोग कर रहे हैं तेवार के दिन तो आप यह सब ना करें क्योंकि घर परिवार और सभी का मान सम्मान के साथ आगे बढ़ें तो आएए हम सभी लोग साधगी और भरे रंग के साथ आज हम सभी को मौसम का मिजाज आगे बल रहा है फागुन का मौसम चला है और 25 मार्च 2024 को सुबा होली की दियारियां रंग बिरंगों के साथ साथ एक दूसरे एक रंग गुलाल के साथ आज हम सभी लोग रंग बिरंगे सराबोर अपने जीवन में होने जा रहे हैं और दोस्तों से कि आप ऐसा हर्गिस ना करें और आप सभी लोग कोई भी पर्ब हो आप साधिगी से मनाएं प्यार महबत के साथ मनाएं एक दूसरे के रंग गुलाल लगाएं और हम सभी का या परंपरा है कि नसीले पदार्थ का उप्योग नहीं करने चाहिए तो फिर हम आप से मिलते हैं तब तक आप रंग विरंगे के साथ होली का और होली मनाईएं और आज सुबह टाइम टीम और लाल चन सोनी आपको बहुत-बहुत हार्दी बदाए सुब कामनाएं देता है फिर हम आप से मिलते हैं किसी मुद्दे साथ तब तक अपना ख्याल परिवार देशा ख्याल लगके जैहिंजे भार नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करें और आइकोन को जरू दमाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेसं मिल जाए धनबाद